Yes, hello everyone. चलिए, तो आज जो है हम लोग को पढ़ना क्या है, आज हम लोग को देखना है कि Doubly Linked List क्या होती है, Doubly Linked List में इंसर्शन Deletion का कोड देखना है, ठीक है। Doubly Linked List in Java है ना, Java में हमें Doubly Linked List का इंसर्शन और Deletion का कोड देखना है। तो सबसे पहले देखते हैं कि Doubly Linked List होता क्या है, ठीक है ना। ऑडियो वीडियो क्लियर है, एक बार कंफर्मेशन आप लोग दे देना, ठीक है। तो Doubly Linked List क्या होता है? Doubly Linked List नाम से जैसे समझ में आ रहा है, इसमें डबल साइड में लिंक होता है। सिंगली लिंक लिस्ट में हमने देखा था कि एक नोड हमारा जो होता है उसके दो पार्ट होते हैं, जिसमें कि हम डेटा स्टोर करते हैं और नेक्स्ट ब्लॉक का एड्रेस स्टोर करते हैं। Doubly Linked List में क्या होता है कि जो नोड होता है उसके तीन पार्टीशन होते हैं। जैसे कि मान लो कि इसमें मैंने टेन स्टोर किया, अब अगर मुझे अगला नोड बनाना है, जैसे कि ये मेरा फर्स्ट नोड है, इसको ऑब्वियसली मेरा हेड पॉइंट करेगा, तो जो मेरा नेक्स्ट नोड है उसमें भी तीन पार्टीशन होंगे, जिसमें मान लो मैंने ट्वेंटी स्टोर किया और जैसे सिंगली लिंक लिस्ट से कनेक्ट करते कि मेरा जो फर्स्ट नोड है वो सेकंड नोड को पॉइंट करता है, ये सारी कहानी बिल्कुल सेम रहेगी, इसमें कोई चेंज नहीं है। लेकिन चेंज कहाँ पर होगा? चेंज ये होगा कि सिंगली लिंक लिस्ट क्या होता था, सिंगली लिंक लिस्ट सिर्फ आगे की तरफ ट्रेवर्स कर सकता था, मतलब मैं फर्स्ट नोड से सेकंड पे जा सकता हूँ, सेकंड से थर्ड पे जा सकता हूँ। लेकिन ऐसा नहीं था कि मैं थर्ड से सेकंड पे आ सकूँ या सेकंड से फर्स्ट पे आ सकूँ। रिवर्स डायरेक्शन में मैं ट्रेवर्स नहीं कर सकता था सिंगली लिंक लिस्ट में। लेकिन Doubly Linked List में आप फॉरवर्ड भी जा सकते हो और बैकवर्ड भी आ सकते हो, मतलब कि सेकंड नोड से आप फर्स्ट नोड पे भी आ सकते हो। ये फायदा है Doubly Linked List का। बिल्कुल प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी मैं करवाऊंगा, दूंगा, ठीक है। उसके लिए मैं एक और प्लेलिस्ट बनाने वाला हूं जिसमें कि मैं कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग के क्वेश्चंस करवाऊंगा, ठीक है। तो अब जैसे कि थर्ड नोड अगर मुझे बनाना है तो थर्ड नोड कैसे बनेगा? ऑब्वियसली ये मेरा थर्ड नोड जो होगा उसमें भी तीन पार्टीशन होंगे। जैसे कि मान लो इसमें थर्टी रखा तो ये जो लास्ट नोड है ये इसको पॉइंट करेगा और इसका नोड जो है इसको प्रीवियस वाले को पॉइंट करेगा। तो मतलब आपके नोड के तीन पार्टीशन रहेंगे, एक में आप प्रीवियस नोड का एड्रेस रखोगे, एक में आप नेक्स्ट नोड का एड्रेस रखोगे और एक में आप अपना एलिमेंट रखोगे, अपना इंफॉर्मेशन रखोगे, अपना डाटा रखोगे।
ठीक है ना। तो किसी भी आपके नोड के तीन पार्टीशन होंगे। तो अब फर्स्ट नोड की बात करें, अच्छा फर्स्ट नोड के पहले में तो कोई होगा नहीं, ये कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि कौन सा नोड फर्स्ट है और कौन सा नोड लास्ट है, ये कैसे पता करोगे? तो सिंगली लिंक लिस्ट में तो हमें ये देख लेते थे कि अगर नेक्स्ट में अगर नल है, अगर नेक्स्ट में नल है तो वो लास्ट नोड है। ये बात यहां पर भी वैलिड है कि अगर आपके नोड का जो नेक्स्ट ब्लॉक है अगर उसमें नल रखा है तो वो लास्ट एलिमेंट है, ये तो यहां पर भी वैलिड है। लेकिन ये कैसे पता करोगे कि फर्स्ट एलिमेंट है ये? आप बोलोगे सर हेड पॉइंट कर रहा है, हेड पॉइंट कर रहा है, ठीक है। अब क्योंकि मैं रिवर्स भी आ सकता हूं, जैसे कि मैं फॉरवर्ड जा सकता था तो मुझे पता होना चाहिए कि मुझे लास्ट में कहां पे जाकर रुकना है। उसी तरह से जब मैं रिवर्स में आऊंगा तो मुझे पता होना चाहिए ना कि मुझे कहां पे आके रुकना है। तो मुझे कहां आके रुकना है? फर्स्ट नोड पे आके रुकना है। तो कैसे पता चलेगा कि ये फर्स्ट नोड है? तो उसका जो प्रीवियस होगा उसमें नल होगा, उसका जो प्रीवियस ब्लॉक होगा ना उसमें नल होगा। तो लास्ट ब्लॉक के नेक्स्ट में नल होता है, लास्ट ब्लॉक के नेक्स्ट में नल होता है और फर्स्ट ब्लॉक के प्रीवियस में नल होता है। तो ये होता है doubly link list. I think introduction part clear हो गया होगा कि डबली लिंक लिस्ट होता क्या है, इसमें तो किसी को कोई डाउट नहीं है, ठीक है। अब हमें ये देखना है कि हम लिंक लिस्ट कैसे क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले तो मुझे ये नोड बनाना पड़ेगा, एक खुद का यूजर डिफाइंड डेटा टाइप बनाना पड़ेगा जिसके अंदर तीन पार्टीशन में रख सकता हूं। वैसे ही हम करेंगे, जैसे कि मैं क्लास बना लेता हूं, इस क्लास का मैं नाम रख देता हूं नोड। अब इस नोड में मैं तीन चीजें बनाऊंगा। एक तो मैं अपना डेटा रखूंगा, क्योंकि मैं इंटीजर एलिमेंट रखना चाह रहा हूं तो मैं इंट टाइप का डेटा बनाऊंगा। अच्छा, अब मुझे कितने पॉइंटर यहाँ पे लगेंगे? जैसे सिंगली लिंक लिस्ट में मुझे एक ही पॉइंटर लग रहा था जो नेक्स्ट लोकेशन को पॉइंट करेगा, यहाँ पे मुझे दो पॉइंटर लगेंगे, एक प्रीवियस और एक नेक्स्ट। अब मुझे बताओ तुम लोग कि नेक्स्ट जो पॉइंटर होगा या प्रीवियस जो पॉइंटर होगा वो उसका डेटा टाइप क्या होगा, वो किस टाइप की लोकेशन को पॉइंट करेगा? जो नेक्स्ट है वो नेक्स्ट ब्लॉक को पॉइंट करेगा और जो प्रीवियस है वो प्रीवियस ब्लॉक को पॉइंट करेगा। और ये ब्लॉक का टाइप क्या है? इस ब्लॉक का टाइप नोड है, क्योंकि हम नोड बना रहे हैं। तो इसका मतलब कि ये जो हम पॉइंटर्स बनाएंगे, जिसको कि हम यहाँ पर रेफरेंस वेरिएबल बोलते हैं, है ना, यहाँ पर Java में हम इसको पॉइंटर ना बोल के रेफरेंस वेरिएबल बोलते हैं। तो ये जो रेफरेंसेस है वो किस टाइप के होंगे? नोड टाइप के होंगे। वेरी गुड, ठीक है। तो हमारा नोड टाइप का ये प्रीवियस रेफरेंस होगा और नोड टाइप का ही मेरा नेक्स्ट का रेफरेंस होगा। और एक इसके अंदर कंस्ट्रक्टर बना देते हैं, पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर, जो कि एक वैल्यू लेगा हमसे।
और उसको हमारे डेटा पार्ट में इनिशियलाइज कर देगा और प्रीवियस और नेक्स्ट में नल रख देगा। ठीक है, तो इस तरह से हमारा एक नोड क्रिएट करने में हमारा ये कंस्ट्रक्टर हेल्प करेगा। रन टाइम पे जब भी मुझे नोड बनाना होगा तो इसका बना लूंगा, ठीक है ना। चलो अब ये तो हमारा बन गया। अब बात आती है कि अब मुझे Doubly Linked List की एक क्लास बनानी पड़ेगी, ठीक है। अब जरा सब कुछ इमेजिन करना, तुम लोग खुद कोड लिख लोगे, है ना, तुम खुद कोड लिख लोगे अगर मेरी एक एक बात को अच्छे से समझ गए तो। अब हम एक क्लास बनाएंगे Doubly Linked List, ठीक है। अच्छा, अब Doubly Linked List तो जरूरी नहीं है कि एक ही बने, दो Doubly Linked List बना सकता हूं, तीन Doubly Linked List बना सकता हूं, तो मैं जितनी चाहे Doubly Linked List बना सकता हूं। अब Doubly Linked List का बेनिफिट क्या होता है कि हम दोनों साइड पे ट्रेवर्स कर सकते हैं, लेकिन Doubly Linked List अगर मुझे दो बनानी है, तीन बनानी है, तो कैसे पता चलेगा? ऑब्वियसली मैं अपनी क्लास का जितना ऑब्जेक्ट बनाऊंगा, अगर मैं अपनी Doubly Linked List क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाऊंगा मतलब मैं एक लिंक लिस्ट की बात कर रहा हूं। अगर मैं Doubly Linked List के दो नोड बनाऊंगा मतलब मैं दो लिंक लिस्ट की बात कर रहा हूं। और हर एक लिंक लिस्ट की शुरुआत कहां से होगी? हर एक लिंक लिस्ट की शुरुआत कहां से होगी? हेड से। तो हमारी क्लास में एक इंस्टेंस वेरिएबल होना ही चाहिए हेड टाइप का, ठीक है। और हेड का डेटा टाइप क्या होगा? नोड, क्योंकि वो नोड लोकेशन को पॉइंट करेगा। तो इसका मतलब मुझे एक नोड हर लिंक लिस्ट में बना के रखना है जिसका नाम होगा हेड। ये बना के ही रखना है, ठीक है ना, ये बना के ही रखना है। अब बात करते हैं इंसर्शन की, ठीक है। अभी के लिए मैं मान लेता हूं कि इसका रिटर्न टाइप वॉइड है, अगर लगेगा तो हम इसका रिटर्न टाइप चेंज कर लेंगे। तो मैं एक इंसर्ट नाम का फंक्शन बनाता हूं और अभी के लिए मेरा जो इंसर्ट नाम का फंक्शन है वो या तो बिगिनिंग में इंसर्ट करेगा या तो एंड में इंसर्ट करेगा, ऐसा मैं सोच के चलता हूं, ठीक है। एंड में मान लो मुझे स्टोर करना है तो इस इंसर्ट नाम के फंक्शन में मैं दो चीजें पास करूंगा। एक तो मैं पास करूंगा मेरे लिंक लिस्ट का टाइप, अपना लिंक लिस्ट का ऑब्जेक्ट, ठीक है ना। आप चाहो तो इंटरनली भी पास कर सकते हो, अगर आप इसको ऑब्जेक्ट डॉट करके कॉल कराओगे तो इंटरनली भी आपकी लिंक लिस्ट इसके अंदर पास हो जाएगी, आप उसको भी ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो यहां पर अगर मैं स्टैटिक अगर बनाऊंगा तो मुझे अपना एक्सप्लिसिटली अपना ऑब्जेक्ट पास करना पड़ेगा, और अगर स्टैटिक नहीं बनाऊंगा तो मेरा इम्प्लिसिटली भी लिंक लिस्ट पास हो जाएगा, ठीक है ना। अभी के लिए मान लो कि चलो मेरा लिंक लिस्ट इंटरनली अगर पास हो जाता है, देखो ये चीजें पता होनी चाहिए अगर Java पढ़ा है तो, ठीक है ना। ये नोड क्या है? नोड इंटेक्स, ये क्या है? कंस्ट्रक्टर है। भैया अगर कोई एक फंक्शन ऐसा है जिसका नाम वही है जो क्लास का नाम है, इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं कंस्ट्रक्टर। अगर ये नहीं पता है तो इसका मतलब आपने Java अभी अच्छे से नहीं पढ़ा है, आपको Java पढ़ने की जरूरत है।
ठीक है। तो Java अगर आपको पढ़नी हो तो मुझसे कांटेक्ट कर लेना, उसके भी कोर्सेज है मेरे पास। तो यहाँ पर तुम्हारा ये जो नोड है ना, ये जो नोड नाम का फंक्शन है ये कंस्ट्रक्टर है, और कंस्ट्रक्टर का काम ये होता है कि आपका ऑब्जेक्ट बनाना और उसको इनिशियलाइज करना। हाँ, तो ये Java में कर रहे हैं हम, ठीक है। तो ये कंस्ट्रक्टर है, अगर आपको कहीं पर भी दिक्कत आए किसी भी सब्जेक्ट में तो आप मुझे कांटेक्ट कर लेना। ये मेरा नंबर है 9555031137। अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट में प्रॉब्लम आती है आप मुझे WhatsApp कर सकते हो, मैं आपको गाइड करूंगा कि उसमें क्या आप कर सकते हो, ठीक है। तो हमने ये वेरिएबल इनिशियलाइज करने के लिए हमने ये कंस्ट्रक्टर का इस्तेमाल किया है, ठीक है। अब मैं एक इंस्ट्रक्ट, इंस्ट्र-, इंसर्ट नाम का फंक्शन बनाता हूँ और मैं ये मान के चलता हूँ कि मैं इसको ऑब्जेक्ट डॉट करके कॉल कराऊंगा, लेकिन आप समझो जरा, समझाने के लिए मैं लिख रहा हूँ, समझाने के लिए मैं लिख रहा हूँ कि इसके अंदर हमें दो चीजें चाहिएगी। इस फंक्शन को अगर मुझे यूज करना है तो मुझे दो चीजें चाहिएगी। एक तो मुझे Doubly Linked List का ऑब्जेक्ट चाहिएगा और दूसरा मुझे ये चाहिएगा कि कौन सी वैल्यू मुझे इंसर्ट करनी है, वो वैल्यू मुझे चाहिएगी, क्योंकि मुझे अगर नोड बनाना है, उसमें मुझे इंसर्शन करना है, तो मुझे ये तो पता होना चाहिए कि मुझे कौन सी वैल्यू इंसर्ट करनी है। तो मुझे इंसर्ट करते समय दो चीजें पास करनी है कि कौन सी लिंक लिस्ट में इंसर्शन करना है और दूसरा जो इंसर्शन करना है वो वैल्यू क्या है। ये दोनों चीजें मुझे पता होनी चाहिए, तभी मैं इस फंक्शन से अपना काम करवा सकता हूं। Is this clear to all of you? ये बात सबको क्लियर है? मुझे क्लास के बाद कॉल कर लेना पात्रा, ठीक है। उसके बाद अब देखो इंसर्ट करने के लिए अब क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले क्या करना पड़ेगा जरा मुझे सोच के बताओ। मुझे अभी मान के चलो कि मेरी लिंक लिस्ट पूरी खाली है, मेरी लिंक लिस्ट में कोई एलिमेंट है ही नहीं, ठीक है ना। मान के चलो ये पूरी खाली है, सिर्फ मेरा हेड बना हुआ है बस, और कुछ भी नहीं है। अभी मैंने लिंक अपने डेटा Doubly Linked List का ऑब्जेक्ट बनाया, उसके अंदर सिर्फ हेड है और कुछ भी नहीं है। तो सबसे पहले मुझे एक नोड क्रिएट करना पड़ेगा और उसके अंदर जो वैल्यू है वो डालनी पड़ेगी। एम आई राइट? अब ये नोड कैसे बनेगा? ये नोड कैसे बनेगा? मेरे नोड का कंस्ट्रक्टर कॉल करके, ठीक है। तो मैं अपने नोड का कंस्ट्रक्टर कॉल करूंगा, मैं अपना एक नोड, एक ऑब्जेक्ट बनाऊंगा ए, और न्यू कीवर्ड की मदद से मेमोरी एलोकेट होगी और कंस्ट्रक्टर कॉल करके उसके अंदर वैल्यू इनिशियलाइज कर दूंगा, जो भी मैं वैल्यू यहां से दूंगा वो, ठीक है। तो जो भी यूजर वैल्यू देगा वो वैल्यू मैं इसके अंदर डालूंगा कंस्ट्रक्टर के अंदर और मेरा एक ऑब्जेक्ट बन के तैयार हो जाएगा। ये ऑब्जेक्ट बन गया, इसका नाम है ए। अपने आप इसके प्रीवियस में नल है और इसके नेक्स्ट में नल है, क्योंकि हमने इसके कंस्ट्रक्टर में लिखा है कि जो भी वैल्यू तुम्हारे पास आएगी उसको डेटा पार्ट में रख देना और प्रीवियस और नेक्स्ट में नल रख देना। ये हमने लिखा हुआ है, इसलिए ये जब ये कंस्ट्रक्टर कॉल होगा तो ये वाला फंक्शन कॉल हो जाएगा। जब हम यहाँ से वैल्यू देंगे तो ये वैल्यू एक्स में जाएगी और ये डेटा में असाइन हो जाएगी, और ये जो नोड बनेगा उसका नाम हमने रख दिया ए।
अब हमें ये चेक करना पड़ेगा कि क्या मेरे लिंक लिस्ट में कोई भी एलिमेंट नहीं है, ये मुझे चेक करना पड़ेगा, क्योंकि जब भी हम इंसर्शन करते हैं तो मुझे ये चेक करना पड़ेगा कि क्या मैं इंसर्शन पहली बार कर रहा हूँ। और वो कैसे पता चलेगा? वो ऐसे पता चलेगा कि मेरा हेड किसी को भी पॉइंट अगर नहीं कर रहा है तो। इफ इफ अगर हेड जो है अगर वो नल है, इफ अगर head equal to null, if अगर हेड जो है वो नल है, इसका मतलब ये है कि अभी जो है मेरा लिंक लिस्ट पूरा खाली है। तो मुझे क्या करना चाहिए जरा बताओ। ऑब्वियसली अगर एक ही नोड है तो मैं ये चाहूंगा कि मेरा जो हेड है वो इसी नोड को पॉइंट करने लग जाए, यही मैं चाहूंगा। और ऐसा करने के लिए मुझे लिखना पड़ेगा कि हेड के नेक्स्ट में, या फिर हेड में बल्कि कह सकते हैं, हेड में क्या असाइन कर दूं मैं, ए का एड्रेस। ठीक है, तो हम क्या कहेंगे कि हेड में असाइन कर दो, क्या हेड में असाइन कर दो ए का address. Is this clear to all of you? ये बात क्लियर है? ठीक है, बल्कि आप कह सकते हो कि हाँ हेड, हेड में असाइन कर दो। ठीक है, ये बात सबको क्लियर है तो बताओ। हम्म, ठीक है। अब एल्स पार्ट में क्या होगा जरा सोचो, एल्स क्या होगा? एल्स क्या हो सकता है कि अब मान लो मैंने जो नोड बनाया है वो ऑलरेडी, मेरे पास एक नोड ऑलरेडी बना हुआ है, है ना। मान लो कि मेरी लिंक लिस्ट खाली नहीं है और मैंने एक नोड बना के रखा है, ठीक है, मैंने एक नोड बना के रखा है और अब मैंने इसमें वैल्यू असाइन कर दी ट्वेंटी, मतलब कि मैंने इंसर्ट फंक्शन को कॉल किया, एक न्यू नोड नाम का कंस्ट्रक्टर कॉल हुआ, उसके अंदर मेरा नल और नल आ गया और ये मेरा ए है। अब सिनेरियो चेंज हो चुका है। अब ये सेकेंड सिनेरियो है जिसमें कि मुझे एक ऐसे नोड को इंसर्ट करना है जो कि लिंक लिस्ट खाली नहीं है तब, ठीक है। अब जरा सोच के बताओ कि मुझे क्या करना चाहिए। इसको समझने के लिए सिनेरियो को थोड़ा सा और एक्सटेंड करके समझोगे तो ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। आप ऐसा मान के चलो कि आपकी लिंक लिस्ट में ऑलरेडी दो तीन एलिमेंट रखे हुए हैं और आपको इंसर्शन एट द एंड करना है, तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। आप ऐसा सोच के चलो कि आपकी लिंक लिस्ट में ऑलरेडी दो तीन एलिमेंट क्रिएटेड हैं, जैसे कि मान लो यहाँ पर फाइव रखा है, यहाँ पे थर्टी रखा है, ठीक है, ये इसको पॉइंट कर रहा है, ये इसको पॉइंट कर रहा है, ये इसको पॉइंट कर रहा है, ये इसको, और इसमें नल रखा हुआ है। ऐसा सोचो। अब जरा मुझे बताओ कि मुझे इसको एंड में अगर लगाना है तो क्या कोड लिखना पड़ेगा। मुझे ये लिखना पड़ेगा ना कि थर्टी के नेक्स्ट में ए का एड्रेस डाल दो और ए के प्रीवियस में थर्टी का एड्रेस डाल दो, तभी तो ये दोनों आपस में कनेक्ट हो पाएंगे। लेकिन थर्टी को कौन पॉइंट कर रहा है? थर्टी को तो पॉइंट करने के लिए कोई मेरे पास पॉइंटर ही नहीं है।
तो थर्टी को लो, थर्टी लोकेशन का मुझे एड्रेस पहले लाना पड़ेगा, और थर्टी लोकेशन का एड्रेस कैसे आएगा? थर्टी लोकेशन का एड्रेस मेरा तब आ पाएगा जबकि मैं यहाँ पे लिखूंगा कि एक पॉइंटर बनाओ पी जो कि हेड को पॉइंट कर रहा हो, और उसको मुझे तब तक आगे बढ़ाना है जब तक कि उसका नेक्स्ट में नल नहीं हो जाता, ठीक है ना। मतलब कि मुझे पॉइंटर को पहले फर्स्ट लोकेशन को पॉइंट करना है, मतलब हेड और पी दोनों एक ही लोकेशन को पॉइंट करेगा। तो पहले मैं एक यहां पर पॉइंटर बनाऊंगा नोड पी, रेफरेंस वेरिएबल आप कह सकते हो, जो कि किसको पॉइंट करेगा, हेड को, है ना। आपका जो Doubly Linked List आया है उसके हेड को पॉइंट करेगा। जहां पर भी मैंने हेड लिखा है वहां पे एल डॉट हेड लिख लेना, क्योंकि ये मेरा लिंक लिस्ट मेरा एल है तो मुझे एल डॉट हेड लिखना चाहिए जब भी मुझे लिंक लिस्ट को एक्सेस करना है तो हेड को, क्योंकि मेरे लिंक लिस्ट के ऑब्जेक्ट के अंदर हेड है तो मुझे एल डॉट हेड लिखना चाहिए, ये करेक्शन कर लेना, ठीक है ना। तो एल डॉट हेड जो है वो मेरा पी पॉइंटर उसको पॉइंट करने लगेगा, ठीक है। तो अब मेरा पी पॉइंटर फर्स्ट लोकेशन को पॉइंट कर रहा है। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, अब मुझे पी को आगे मूव करना पड़ेगा कि वो नेक्स्ट लोकेशन को पॉइंट करे। इसके लिए क्या लिखना पड़ेगा, इसके लिए मुझे लिखना पड़ेगा कि पी का जो नेक्स्ट है, पी का नेक्स्ट मतलब ये वाला जो लोकेशन है उसको पी में असाइन कर दो ताकि पी आगे मूव हो जाए। पी का जो नेक्स्ट है उसको पी बना दो, पी का जो नेक्स्ट है उसको पी बना दो ताकि पी नेक्स्ट लोकेशन पर आ जाए। और ऐसा तब तक करना है जब तक कि पी के नेक्स्ट में नल नहीं आ जाता, जब तक मेरा पी लास्ट लोकेशन को पॉइंट नहीं करता। तो मुझे यहां पर एक लूप लगाना पड़ेगा, वाइल, वाइल जब तक पी का नेक्स्ट, जब तक पी का नेक्स्ट नल नहीं हो जाता तब तक मुझे क्या करना पड़ेगा, पी में असाइन करना पड़ेगा पी का नेक्स्ट। ये बात आई कि नहीं आई समझ में? इस तरह से मेरा पी पॉइंटर जब ये वाइल लूप खत्म होगा तो मेरा पी पॉइंटर लास्ट लोकेशन को पॉइंट करने लगेगा, ठीक है। तो अब मेरा पी पॉइंटर यहां आ चुका है। अब मेरा जो नया नोड बना है उसको पॉइंट करने के लिए ए है, मतलब ए नोड मेरा बना हुआ है और पी लास्ट लोकेशन को पॉइंट कर रहा है। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, अब मुझे ये लिखना पड़ेगा ना कि पी के नेक्स्ट में ए का एड्रेस डाल दो और ए के प्रीवियस में पी का एड्रेस डाल दो, यही लिखना पड़ेगा ना, तभी तो ये दोनों आपस में कनेक्ट हो पाएंगे। तो मैं यहां पर क्या लिखूंगा, मैं यहां पे लिखूंगा कि पी के नेक्स्ट में ए का एड्रेस डाल दो और ए के नेक्स्ट में, ए के प्रीवियस में, सॉरी ए के प्रीवियस में क्या करो, आ, पी का एड्रेस डाल दो। बस हो गया काम। ये आपका इंसर्शन एट द एंड हो गया। अब मिडिल वाला इंसर्शन बचा है, लेकिन पहले हम ये दोनों प्रोग्राम चेक कर लेते हैं, इंसर्शन एट द बिगिनिंग और इंसर्शन एट द एंड। इसमें किसी को डाउट है तो पूछ लो। ये पूरा कोड क्लियर है, फिर हम इसका कोड करते हैं। देखो ये क्लियर है सब कुछ?
ठीक है ना? हरे कृष्णा हरे कृष्णा। ठीक है, चलो तो अब हम यहाँ पर देखो, ये तो हमने प्रीवियस वाला कोड है जो कि हमने पहले बनाया था। कब? जब हमने सिंगली लिंक लिस्ट का कोड कर रहे थे। तो अगर किसी ने सिंगली लिंक लिस्ट अगर मिस कर दिया है तो ये वीडियो देख लेना, उसमें सिंगली लिंक लिस्ट का मैंने प्रोग्राम बनाया हुआ था, उसमें इंसर्शन डिलीशन सब बताया था। ठीक है, अब हम एक नई फाइल बना देते हैं doubly link list dot Java. ठीक है, तो doubly link list dot Java मैंने ये फाइल बना दी। अब जो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो मुझे इंपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है ना। जैसे कि हमने प्रीवियस क्लास में भी देखो हमने क्या किया था, इंपोर्ट Java किया था ना, इंपोर्ट Java हमें यहाँ पे भी करना पड़ेगा, import Java dot I O dot star, ठीक है। और फिर अब हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमें एक नोड क्लास बनानी पड़ेगी जो कि Doubly Linked List का नोड बनाने में हेल्प करेगा, यूजर डिफाइंड डेटा टाइप बनाने में हेल्प करेगा। तो इसमें सबसे पहला मेरा हो गया डेटा, उसके बाद नोड टाइप होगा जो कि मेरे प्रीवियस नोड को पॉइंट करेगा, और एक और नोड टाइप का होगा जो कि मेरे नेक्स्ट लोकेशन को पॉइंट करेगा। और इसके अंदर मैं एक कंस्ट्रक्टर बना देता हूं, ठीक है, इंट डेटा या फिर इंट एक्स लिख लो। तो ये जो एक्स है ये मुझे डेटा में असाइन करना है, और प्रीवियस वाले में भी नल असाइन करना है, और नेक्स्ट वाले में भी नल असाइन कर रहा है। अब अगर तुम कंपेयर करोगे ना सिंगली लिंक लिस्ट के नोड को और Doubly Linked List के नोड को, तो तुम्हें समझ में आएगा सिर्फ डिफरेंस प्रीवियस नोड का है। आप जरा सिंगली लिंक लिस्ट का ये नोड देखो, जब हमने क्लास बनाई थी तो इसमें हमने सिर्फ एक ही पॉइंटर बनाया था, मतलब एक ही रेफरेंस बनाया था जो कि नेक्स्ट लोकेशन को पॉइंट कर रहा था। और अब जब हमने Doubly Linked List का नोड बनाया है तो उसमें प्रीवियस भी है और नेक्स्ट भी है। मैं दोनों को कंपेयर करके बता रहा हूं ताकि आपको समझ में आ सके कि सिंगली लिंक लिस्ट और Doubly Linked List में क्या डिफरेंस है, ठीक है। अब हम हमारी एक और क्लास बनाएंगे Doubly Linked List. इसका नाम याद रखो, इसका नाम वैसा ही रखना है जो हमारी क्लास का नाम है, क्योंकि इसी में हम हमारा मेन फंक्शन बनाएंगे, ठीक है। तो ये मेरा Doubly Linked List का मैंने एक और क्लास बना दी, ठीक है। अब सबसे पहले तो मुझे इसके अंदर एक हेड बनाना पड़ेगा और इसमें स्टार्टिंग में अभी मैं नल डाल देता हूं, ठीक है। तो मैंने अपना एक सबसे पहले एक नोड इसके अंदर बना दिया हेड, क्योंकि हर लिंक लिस्ट में अगर हर एक लिंक लिस्ट हो, उसके अंदर एलिमेंट हो चाहे ना हो, उसके अंदर हेड नोड तो होगा ही होगा, ठीक है ना। अगर मेरी लिंक लिस्ट एम्प्टी भी अगर है तब भी उसके अंदर मेरा हेड पॉइंटर होगा। अगर कोई भी लिस्ट नहीं है तो इसका मतलब कि उसके अंदर नल होगा, ठीक है। अब मैं इसके अंदर एक इंसर्ट नाम का फंक्शन बनाता हूं, ठीक है।
और इसके अंदर मैं दो पैरामीटर पास करूँगा। समझाने के लिए मैं दो पैरामीटर पास कर रहा हूँ, वैसे देखा जाए तो सिर्फ एक ही पैरामीटर पास करने की जरूरत है, क्योंकि ऑब्जेक्ट डॉट करके जब इसको कॉल कराओगे तो तुम्हारा डबली लिंक लिस्ट का नोड एक्सप्लिसिटली इसके अंदर इम्प्लिसिटली इसके अंदर आ जाएगा, ठीक है। लेकिन क्योंकि इनिशियल फेज है, अभी अगर इसमें से कुछ लोग ऐसे होंगे जिनका कि Java का नॉलेज बहुत अच्छा नहीं होगा, तो इसलिए मैं वो तरीके से पढ़ा रहा हूँ कि हर इंसान को समझ में आ सके कि हमें क्या-क्या पैरामीटर की जरूरत होती है किसी एक फंक्शन में। तो इंसर्शन करने के लिए मुझे दो चीजों की जरूरत है। एक तो कौन सी लिंक लिस्ट में मुझे इंसर्शन करना है उसका मुझे एक ऑब्जेक्ट चाहिएगा, मान लो कि एल वन उस ऑब्जेक्ट का नाम है, और मुझे कौन सी वैल्यू इंसर्ट करनी है वो, ये दो चीजें मुझे चाहिएगी, कब तभी मैं इंसर्शन कर पाऊँगा। अब मैं मान के चल रहा हूं कि अभी मैं इंसर्शन एट द एंड कर रहा हूं, ठीक है। ये कौन सा है, ये इंसर्शन एट द एंड, और इसमें एक्चुअल में हम एट द बिगिनिंग वाला भी कोड अपने आप ही आ जाएगा, इसलिए मैं इसका नाम सिर्फ इंसर्ट रहने दे रहा हूं, क्योंकि ऑब्वियसली अगर मेरी लिंक लिस्ट एम्प्टी है तो मैं इंसर्शन एट द बिगिनिंग कर रहा हूं, और इंसर्शन एट द बिगिनिंग का कोड बिल्कुल वैसे ही रहेगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं ये चेक कर लेता हूं कि इफ जो मेरा लिंक लिस्ट है एल वन, जो मेरा लिंक लिस्ट है एल वन, उसके हेड को देखो कि क्या वो नल है क्या, ठीक है। उसके लिस्ट, उसके हेड को देखो नल है क्या। तो मैं आपको सिनेरियो समझाता भी जाता हूं, ठीक है। तो सिनेरियो क्या है कि आपने जैसे डबली लिंक लिस्ट का नोड बनाया तो आपके पास एक हेड पॉइंटर है, और हेड पॉइंटर अभी किसी को पॉइंट नहीं कर रहा है, वो अभी नल है, अभी उसमें कुछ भी नहीं रखा, ठीक है। तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ये करना पड़ेगा कि आप सबसे पहले चेक करोगे कि क्या वो नल है, ठीक है। और नल होने के, अगर नल है तो आपको सबसे पहले एक मेमोरी ब्लॉक तो क्रिएट करना ही पड़ेगा। अब मेमोरी ब्लॉक क्रिएट करना पड़ेगा तो उसके लिए क्या करोगे, उसके लिए आप अपने नोड बनाओगे, आप अपने नोड क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाओगे ए, और उसके कंस्ट्रक्टर को कॉल करोगे, और उसके अंदर जो वैल्यू आपके फंक्शन में आई है, आपके फंक्शन में जो भी इंसर्ट करने के लिए वैल्यू आई है, वो वैल्यू आप अपने नोड में इंसर्ट कर लोगे, ठीक है। तो आपके नोड में ये वैल्यू आ जाएगी जो आपने यहां पर रिसीव करी है। अगर फास्ट लगे तो बता देना, मैं स्लो पढ़ाऊंगा, ठीक है, कहीं पर भी अगर फास्ट लगे, क्योंकि मेरा पेस थोड़ा सा फास्ट रहता है, तो अगर आपको फास्ट लगे तो बता देना, मैं स्लो कर लूंगा, ठीक है। तो आप क्या करोगे कि आपने जो नोड बनाया है इसका नाम है ए, और जो वैल्यू आपने यूजर से रिसीव करी है वो इस वैल्यू, इस नोड के इसमें आप रख दोगे, जैसे कि टेन, ठीक है। अब आप चेक करोगे कि क्या आपका हेड नल है, बिल्कुल आपका हेड नल है, अभी आपका हेड किसी को पॉइंट नहीं कर रहा है। तो आप क्या चाहोगे, आप यही चाहोगे ना कि आपका जो हेड है वो इस लोकेशन को पॉइंट करने लगे, इस नोड को पॉइंट करने लगे, आप यही चाहोगे। तो आपको यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा, आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा कि एल वन का जो हेड है वो किसको पॉइंट करने लगे, ए को। इस तरीके से आपने पहला नोड इंसर्ट कर लिया, मुबारक हो।
अब हम एल्स पार्ट में आते हैं। अब मान के चलो कि आपके पास ऑलरेडी दो तीन नोड बने हुए हैं, ठीक है ना, और अब आपको इंसर्शन करना है एंड में, ठीक है, अब आपको इंसर्शन करना है एंड में। तो सबसे पहले क्या करोगे, सबसे पहले तो एक नोड क्रिएट करोगे जो तुम्हें इंसर्ट करना है। मान लो ये नोड इंसर्ट करना है, इसको क्रिएट करा और इसके अंदर जो भी वैल्यू थी वो वैल्यू हमने रख दी। ये वाला नोड मैंने क्रिएट किया ए, ए ए मतलब मेरा नया नोड है, ठीक है। अब सबसे पहले मुझे पी पॉइंटर बनाना पड़ेगा जो फर्स्ट लोकेशन को पॉइंट करे और उसी को मुझे आखिरी नोड पे लेके जाना है। तो मैं एल्स पार्ट में क्या करूंगा, एल्स पार्ट में मैं एक नोड बनाऊंगा पी, जो कि किसको पॉइंट करेगा, एल वन डॉट हेड को। सबसे पहले वो हेड को पॉइंट करेगा और ऑब्वियसली इसके अंदर अभी एक से ज्यादा एलिमेंट है तभी एल्स पार्ट में आया है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि वाइल जब तक मेरा पी का नेक्स्ट नल नहीं हो जाता तब तक मुझे आगे बढ़ना है। जब तक मेरा पी का नेक्स्ट जब तक नल नहीं हो जाता तब तक मुझे क्या करना है, मुझे अपने पी को आगे मूव करना है, P equal to P dot next करना है, ठीक है। तो ऐसा करने से क्या होगा कि मेरा जो पी नो पॉइंटर है वो लास्ट नोड को पॉइंट करने लगेगा, ठीक है, मेरा पी जो है वो लास्ट पे आ जाएगा। अब उसके बाद क्या करना है, उसके बाद अब मुझे यह करना है कि मेरा जो पी है वो नेक्स्ट, मेरा पी का जो नेक्स्ट है वो ए को पॉइंट करने लगे और ए का जो प्रीवियस है वो पी को पॉइंट करने लगे। ये दो काम करूंगा तो मेरा पॉइंटर एडजस्ट हो जाएगा। तो मुझे दो लाइन का बस कोड लिखना है कि पी का जो नेक्स्ट है उसमें मैं ए का एड्रेस डाल दूं और जो ए का प्रीवियस है उसमें मैं पी का एड्रेस डाल दूं। बस ये दो लाइन का कोड लिखूंगा तो मेरा पॉइंटर्स कनेक्ट हो जाएंगे, जो नोड है वो लास्ट में अपेंड हो जाएगा, ठीक है। चलो अब एक काम करते हैं, एक प्रिंट फंक्शन बना देते हैं जो मेरी पूरी लिंक लिस्ट को प्रिंट करेगा, ठीक है। आ, यस सुतापा, आप मुझे मैसेज कर देना, ठीक है, WhatsApp पे आप मुझे मैसेज कर देना। अच्छा मैसेज कर दिया है, ठीक है, मैं रिप्लाई कर दूंगा। तो यहां पर आपने देखा कि ये इंसर्ट फंक्शन है, ठीक है, इंसर्ट फंक्शन हमने लिख लिया। अब हम एक काम करते हैं, अब हमारा बनाते हैं डिस्प्ले फंक्शन, प्रिंट फंक्शन, जो कि मेरे पूरे एंटायर लिंक लिस्ट के एलिमेंट्स को प्रिंट करेगा, ठीक है। तो मैं यहां पर लिख देता हूं प्रिंट। अब प्रिंट फंक्शन को क्या देना पड़ेगा जरा मुझे बताओ। जैसे कि इंसर्ट फंक्शन को हमने दो पैरामीटर दिए थे, एक तो लिंक लिस्ट का नाम और एक उसके अंदर की वैल्यू। तो अब मुझे ये बताओ कि प्रिंट फंक्शन को मुझे क्या देना पड़ेगा अगर मुझे लिंक लिस्ट को प्रिंट करना है तो बताओ क्या प्रिंट करना पड़ेगा।
देखो सुतापा, आप कॉम्बो कोर्स ले लो, वो ज़्यादा अच्छा है। जैसे कि आपने बोला कि आपको सी का कोर्स लेना चाहिए या सी और डेटा स्ट्रक्चर दोनों का कोर्स लेना चाहिए, बल्कि मैं आपको कहूँगा सी, डेटा स्ट्रक्चर और एल्गोरिदम कंबाइंड कोर्स ले, जिसमें कि सी में आपको लैंग्वेज पढ़ने को मिलेगी, डेटा स्ट्रक्चर में आपको जिस जितने भी तरीके के स्ट्रक्चर्स हैं वो पता चलेंगे, और एल्गोरिदम मैंने अभी रिसेंटली बनाया है, बहुत ही बढ़िया कोर्स है। उसमें ग्रीडी एल्गोरिदम, डायनामिक प्रोग्रामिंग भी एक्सप्लेन किया है। डायनामिक प्रोग्रामिंग अच्छे अच्छे लोगों को समझ में नहीं आता है और मैंने उसको बहुत ही समराइज्ड वे में करा है कि आपको पता चलेगा कि डायनामिक प्रोग्रामिंग आप पढ़ रहे हो लेकिन घुमा फिरा के सिर्फ एक ही क्वेश्चन को सॉल्व करना जरूरी है, बाकी सारे डायनामिक प्रोग्रामिंग के क्वेश्चन सिमिलर हैं। तो वो चीज़ें मैंने उसमें पढ़ाई हुई है, तो आप उसको परचेस कर सकते हो। उसमें बहुत ही अच्छे से डायनामिक प्रोग्रामिंग भी आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, divide and conquer, greedy algorithm, सब कुछ है उसके अंदर। तो लिंक लिस्ट का ऑब्जेक्ट हमें सेंड करना पड़ेगा, बिल्कुल सही कहा नीलेश ने कि हमें यहाँ पर Doubly Linked List का नोड हमें देना पड़ेगा। ठीक है, Doubly Linked List का नोड हम यहाँ पर दे देंगे। अब जैसे ही Doubly Linked List का नोड दे दिया, मतलब कि मेरे पास हेड आ गया, मेरे पास हेड आ गया। अब मैं क्या करूंगा, पहले तो मैं ये चेक कर लेता हूं कि मेरे नोड, मेरी लिंक लिस्ट खाली तो नहीं है। तो वो कैसे चेक करेंगे, एल वन डॉट हेड से। L one dot head equal to अगर नल है, अगर L one dot head equal to null है तो मैं तो ये बोल दूंगा कि मेरी लिंक लिस्ट खाली है। तो मैं क्या प्रिंट कर दूंगा, लिंक लिस्ट इज एम्प्टी, या फिर no element found, link list is empty कर देते हैं, या फिर नो एलिमेंट फाउंड कुछ भी प्रिंट कर सकते हो, नो एलिमेंट फाउंड प्रिंट कर देते हैं, नो एलिमेंट फाउंड। ठीक है ना। सर्चिंग का कोड भी बिल्कुल यही होगा, सर्चिंग का कोड भी यही रहेगा, बस फर्क ये रहेगा कि आप यहां पर प्रिंट कर रहे हो सारे एलिमेंट को, वहां पर आप सिर्फ सर्च करोगे। ठीक है ना। अब एल्स पार्ट में क्या करेंगे, इसका मतलब कि एल्स पार्ट मतलब कि मेरे लिंक लिस्ट में कुछ एलिमेंट प्रेजेंट है, तो मुझे सारे एलिमेंट को प्रिंट करना है। तो मैं क्या करूंगा, पहले तो एक पॉइंटर बना दूंगा, क्योंकि मुझे हेड को मूव नहीं करना, मुझे हेड को मूव नहीं करना, तो मैं एक पी पॉइंटर बना देता हूं जो कि फर्स्ट लोकेशन को पॉइंट करेगा। ठीक है, पहले मैं पहला पी पॉइंटर बना देता हूं जो मेरे फर्स्ट नोड को पॉइंट करेगा। और अब मैं यहां पर क्या करूंगा, एक वाइल लूप लगाऊंगा और वाइल लूप में मैं ये चेक करूंगा कि क्या मेरा आ, पहले मैं एक फर्स्ट एलिमेंट तो प्रिंट कर ही देता हूं, ठीक है, या अंदर भी प्रिंट कर सकते हो वाइल लूप के अंदर, जैसा तुम्हारा मन करे, जैसा तुम्हारा लॉजिक लगे। ठीक है, तो जैसे कि मान लो कि मैंने फर्स्ट नोड यहाँ पे प्रिंट कर देता हूँ, फर्स्ट नोड मेरा प्रिंट हो जाएगा। वो फर्स्ट नोड मेरा कहाँ रखा है, फर्स्ट नोड मेरा रखा है पी के डेटा पार्ट में, तो मैं कहूंगा P dot data, P dot data से मेरा फर्स्ट वैल्यू प्रिंट हो जाएगी। प्रिंट एल एन ना लिख के मैं प्रिंट लिखूंगा, क्योंकि प्रिंट एल एन से क्या होता है ना, नेक्स्ट लाइन आ जाती है। मैं चाह रहा हूं कि सब कुछ एक ही लाइन में आए। ठीक है, और फिर उसके बाद मैं एरो लगा देता हूं, डबल साइडेड एरो, क्योंकि Doubly Linked List है, Doubly Linked List है तो डबल साइडेड एरो ऐसा प्रिंट कर देता हूं ताकि दिखने में अच्छा लगे। ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि आप ऐसा एरो प्रिंट करो, लेकिन दिखने में अच्छा लगे इसलिए मैंने ऐसा लगा दिया। ठीक है, अब हम ये चेक करेंगे कि अगर मेरा पी का नेक्स्ट, अगर मेरे पी का नेक्स्ट अगर नल नहीं है, तो इसका मतलब मुझे आगे मूव करना चाहिए, ठीक है ना। अगर मेरे पी का नेक्स्ट अगर नल नहीं है मतलब मेरा सेकंड एलिमेंट एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है ना। फर्स्ट एलिमेंट तो मैंने प्रिंट कर दिया, फर्स्ट एलिमेंट मैंने प्रिंट कर दिया। अब मैं देख रहा हूं कि क्या मेरा सेकंड एलिमेंट एग्जिस्ट कर रहा है। कैसे पता चलेगा सेकंड एलिमेंट एग्जिस्ट कर रहा है? फर्स्ट नोड का नेक्स्ट नल नहीं है तो। अगर मेरे फर्स्ट नोड का नेक्स्ट नल नहीं है मतलब पी का नेक्स्ट अगर नल नहीं है मतलब सेकंड एलिमेंट एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है। तो अगर सेकंड एलिमेंट एग्जिस्ट कर रहा है तो पहले पी पॉइंटर को सेकंड एलिमेंट पर लेकर जाओ। कैसे लेकर जाओगे? आप लिखोगे पी को असाइन करवा दो पी डॉट नेक्स्ट, पहले उसको नेक्स्ट लोकेशन पर पहुंचा दो, ठीक है। अब आपका पॉइंटर जो है वो सेकंड लोकेशन पर आ चुका है, आपका रेफरेंस वेरिएबल। अब मेरी पॉइंटर बोलने की आदत है, समझ जाना मैं रेफरेंस वेरिएबल की बात कर रहा हूं। तो यहां पर अब हम उसका डेटा प्रिंट कर देते हैं। तो पी डॉट नेक्स्ट से उस डेटा को हमने प्रिंट कर दिया और फिर डबल साइडेड एरो प्रिंट कर देते हैं यहां पर, जो हमने पहले प्रिंट करवाया था, ठीक है। तो इस तरह से मेरा सेकंड एलिमेंट प्रिंट होता जाएगा, थर्ड एलिमेंट, फोर्थ एलिमेंट, सारे एलिमेंट प्रिंट होते जाएंगे जब तक मेरा नेक्स्ट नल नहीं आया था। और जैसे ही मेरा पॉइंटर लास्ट लोकेशन को पॉइंट करेगा उसके नेक्स्ट में आ जाएगा नल और ये वाइल लूप हो जाएगा ब्रेक, और इस तरह से मेरा प्रिंटिंग रुक जाएगा, ठीक है। तो ये हमने हमारा प्रिंट फंक्शन बना दिया। अब इस कोड को टेस्ट करने के लिए अब हमारा मेन फंक्शन बना लेते हैं, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, ठीक है, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन। अब हम यहाँ पर हमारे लिंक लिस्ट का पहला नोड बना लेते हैं, Doubly Linked List का एक ऑब्जेक्ट बना लेते हैं, एक नोड बना लेते हैं L1, ठीक है, न्यू Doubly Linked List का कंस्ट्रक्टर कॉल करके, ठीक है। तो हमारा Doubly Linked List बन चुका है। अब मैं इसमें इंसर्शन करवाता हूं, तो मैं करता हूं इंसर्ट फंक्शन को call, L one dot insert function को कॉल करता हूं और पहली वैल्यू मैं इंसर्ट करता हूं लेट से टेन। फिर से मैं L one dot insert function को कॉल करता हूं और मैं दूसरी वैल्यू इंसर्ट करता हूं लेट से ट्वेंटी। एल वन डॉट फिर से मैं इंसर्ट फंक्शन को कॉल करता हूं और मैं तीसरी वैल्यू को इंसर्ट करता हूं थर्टी और L one dot insert function को कॉल करता हूं और चौथी वैल्यू इंसर्ट करता हूं लेट से फोर्टी। अब ये चार वैल्यू अगर सही होगी तो मैं इसको प्रिंट करके देखता हूं, तो L one dot print function को कॉल करता हूं। चलो तो सब लोग फिंगर क्रॉस कर लो, सही कोड बन जाए, कोई प्रॉब्लम ना आए, और अगर लगेगा कोई प्रॉब्लम है तो हम उसको रेक्टिफाई करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो इसको हम रन करते हैं और हमने रन किया तो हमारा कहीं टेन तो प्रिंट हो गया, देखो टेन प्रिंट हो गया और यहाँ पर हमारे एड्रेस प्रिंट हो रहा है, सॉरी एड्रेस प्रिंट हो रहा है, मुझे वैल्यू प्रिंट करनी थी। यहाँ पर कहाँ गया, कहाँ गया, सॉरी यहाँ पे पी डॉट डेटा प्रिंट कर रहा हूँ, यहाँ पे नेक्स्ट प्रिंट कर दिया, नेक्स्ट नहीं प्रिंट करना, क्या प्रिंट करना है, डेटा, डेटा प्रिंट करना है ना, मुझे एड्रेस थोड़ा ना प्रिंट करना है, ठीक है। और प्रिंट यूज करो, प्रिंट एल एन नहीं, क्योंकि मैं चाह रहा हूं एक ही लाइन में प्रिंट हो, ठीक है ना। तो ये करेक्शन आ गया एक। चलो अब इसको फिर से रन करते हैं।
वेरी गुड, चल गया कोड। देखो पहला एलिमेंट टेन, फिर ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, ये मेरे डबली लिंक लिस्ट प्रिंट हो गई। आया समझ में, मजा आया? इंसर्शन वाला पार्ट हमने कर लिया, लेकिन अभी इंसर्शन इन द मिडिल बाकी है, ठीक है। तो चलो इंसर्शन एट द मिडिल करते हैं कि इंसर्शन कैसे करेंगे मिडिल के एलिमेंट में। मैं चाह रहा हूं कि ये कोर्स हम लोग जल्दी से जल्दी फिनिश करें, इसलिए मैं क्लासेस थोड़ी सी लंबी भी लेकर इसको फिनिश कर सकता हूं, ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम तो नहीं, ठीक है। तो पहले हम लॉजिक समझते हैं कि इंसर्शन इन द मिडिल का कोड क्या होगा, पहले हम लॉजिक समझते हैं। तो पहले मैं अपनी लिंक लिस्ट को कॉपी कर लेता हूं। जैसे कि मान लो कि मेरे पास ये लिंक लिस्ट है, मैंने इसको कॉपी करा, ठीक है, और अब यहां पर ये मेरी डबली लिंक लिस्ट है। अब मैं यहां पर इंसर्शन करना चाह रहा हूं किस दोनों के बीच में, मैं चाह रहा हूं थर्टी और ट्वेंटी के बीच में एक नोड इंसर्ट हो जाए। तो मुझे पहले तो एक इंडेक्स देना पड़ेगा कि कौन से नोड के बाद मुझे इंसर्ट करना है। तो जैसे कि मान लो मैंने दे दिया थ्री, थ्री मतलब कि पोजीशन में मेरा आ गया थ्री, तो पोजीशन थ्री आया, इसका मतलब कि तीन नोड के बाद मुझे इंसर्ट करना है अपना एलिमेंट, ठीक है। तो मेरा इंसर्ट फंक्शन क्या करेगा, जरा सोचो। Insert at the middle, insert in middle वाला जो फंक्शन है उस फंक्शन को, उसका रिटर्न टाइप अभी वॉइड मान लो। इस फंक्शन को दो पैर, दो चीजें चाहिएगी, एक तो डबली लिंक लिस्ट का एक ऑब्जेक्ट चाहिएगा और एक और पैरामीटर चाहिएगा वैल्यू जो मुझे इंसर्ट करना है, और एक और पैरामीटर चाहिएगा पोजीशन कि कौन सी पोजीशन पर मुझे इंसर्शन करना है। आया कि नहीं आया समझ में? तीन पैरामीटर क्यों लिए, ये बात समझ में आई? देखो हर एक चीज को रटना नहीं है, कुछ भी रटना नहीं है, हर एक चीज क्या कुछ भी रटना नहीं है, हर एक चीज लॉजिकल है। अगर आपको मिडिल में इंसर्शन कराना है तो आपको उसको तीन बातें बतानी पड़ेंगी। एक तो ये बताना पड़ेगा कि कौन सी लिंक लिस्ट में इंसर्शन करना है, दूसरा ये बताना पड़ेगा कि कौन सी वैल्यू इंसर्ट करनी है, और तीसरा ये बताना पड़ेगा कि किस पोजीशन पर आपको वो नोड को इंसर्ट करना है। ये तीनों बातें जब तक आप नहीं बताओगे उसमें इंसर्शन नहीं होगा, ठीक है। चलो अब इसके अंदर सबसे पहले तो मुझे अपना एक नोड बनाना पड़ेगा ए, न्यू कीवर्ड की मदद से, तो हमारा न्यू नोड बन जाएगा और उसके अंदर हम जो वैल्यू मिली है वो वैल्यू दे देंगे। ऐसा करने से मेरा एक नोड बन जाएगा जिसके अंदर जैसे कि मान लो 25 इंसर्ट करना है, इसके प्रीवियस और नेक्स्ट में नल होगा। ये नोड मेरा बन गया, इसको पॉइंट कर रहा है ए। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, एक पी पॉइंटर लेना पड़ेगा जो फर्स्ट लोकेशन को पॉइंट करेगा, और उसको मुझे कितनी बार आगे मूव करना पड़ेगा जरा मुझे बताओ।
बताओ। मुझे अपने पॉइंटर को कितनी बार मूव करना पड़ेगा? जैसे कि मुझे थर्टी से ट्वेंटी के बीच में अगर इंसर्शन करना है तो मुझे दो बार उसको मूव करना पड़ेगा। एक बार मैं उसको आगे मूव कराऊँगा तो वो सेकेंड नोड को पॉइंट करेगा और दूसरी बार मैं उसको मूव कराऊँगा तो तीसरे नोड को पॉइंट करेगा। तो मुझे दो बार मूव करना है, मतलब जो भी मेरी पोजीशन है उससे एक कम बार मुझे आगे बढ़ाना पड़ेगा। अगर मुझे पोजीशन नंबर फोर पे इंसर्ट करना है तो मुझे तीन बार पॉइंटर को आगे बढ़ाना पड़ेगा। अगर मुझे पोजीशन फाइव पे इंसर्ट करना है तो मुझे फोर बार पॉइंटर को इंसर्ट कराना पड़ेगा। अच्छा ठीक है, अब मान लो कि मैंने ये पॉइंटर जो है वो इस थर्टी लोकेशन को पॉइंट करने लगा। अब क्या करना पड़ेगा जरा सोचो। मुझे ये करना पड़ेगा कि मेरा जो ए नोड है, जो मेरा ए नोड है उसका जो नेक्स्ट है वो इसको पॉइंट करने लगे और उसका जो प्रीवियस है वो थर्टी को पॉइंट करने लगे। एक काम मुझे ये करना पड़ेगा, ठीक है ना। एक काम तो मुझे ये करना पड़ेगा कि मेरा जो ए का नेक्स्ट है वो इसको पॉइंट करने लगे लास्ट नोड को, और ट्वेंटी फाइव का जो प्रीवियस है वो इसको पॉइंट करने लगे। एक काम ये करना पड़ेगा। लेकिन जरा सोचो कि ऐसा करने के लिए मुझे ट्वेंटी नोड का एड्रेस भी तो चाहिएगा, हाँ कि ना? ट्वेंटी नोड का एड्रेस चाहिएगा कि नहीं? लेकिन ट्वेंटी नोड को पॉइंट करने वाला तो कोई पॉइंटर है ही नहीं। तो हमने सिंगली लिंक लिस्ट के केस में क्या किया था बताओ? सिंगली लिंक लिस्ट के केस में हमने दो पॉइंटर का इस्तेमाल किया था, एक जो करंट नोड को पॉइंट कर रहा है और एक जो उसके प्रीवियस नोड को पॉइंट कर रहा है। हमने दो पॉइंटर का इस्तेमाल किया था जिसकी मदद से हमने इंसर्शन इन द मिडल करवाया था। अब देखो यहाँ पर भी हम दो पॉइंटर की मदद से कर सकते हैं, लेकिन Doubly Linked List का एक फायदा है। Doubly Linked List का फायदा यह है कि आप फॉरवर्ड भी जा सकते हो और बैकवर्ड भी आ सकते हो। तो आप चाहो तो एक पॉइंटर की मदद से भी इंसर्शन करवा सकते हो और बल्कि सिंगली लिंक लिस्ट में भी आप कोशिश कर सकते हो एक पॉइंटर की मदद से। वो कैसे? आप क्या कहोगे? आप ये कहोगे कि चलो पी थर्टी का एड्रेस तो आपके पास पी में रखा हुआ है, आपको ट्वेंटी का एड्रेस चाहिए तो ट्वेंटी का एड्रेस भी आपको मिल जाएगा बहुत इजीली, क्योंकि आप कह सकते हो कि ट्वेंटी का एड्रेस कहाँ रखा होगा, पी डॉट नेक्स्ट में, राइट। अगर आप पी डॉट नेक्स्ट करोगे तो ट्वेंटी का एड्रेस है, तो ट्वेंटी का एड्रेस रखा हुआ है। अब आपको याद रखना है कि पी का नेक्स्ट को जब तक अपडेट नहीं करना है जब तक कि उसका काम खत्म नहीं हो जाता, क्योंकि अगर आपने पी के नेक्स्ट को अपडेट कर दिया तो ट्वेंटी का एड्रेस लॉस्ट हो जाएगा, क्योंकि पी पॉइंटर ही एक ऐसा पॉइंटर है जो थर्टी को पॉइंट कर रहा है और उसके नेक्स्ट में ही ट्वेंटी का एड्रेस है। तो आपको नेक्स्ट को जब तक अपडेट नहीं करना है जब तक कि उसका यूज ना हो जाए। तो आपको सबसे पहले यह करना पड़ेगा कि आपके एक के नेक्स्ट में सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा कि आपका जो ए का नेक्स्ट है उसमें असाइन करना पड़ेगा पी के नेक्स्ट का एड्रेस।
ये काम सबसे पहले करना पड़ेगा ताकि आपका ए का नेक्स्ट जो है, आपका ए का नेक्स्ट मतलब ये वाला पॉइंटर जो है वो इस नोड को पॉइंट करने लगे। और दूसरा काम आपको ये करना पड़ेगा कि ए का जो प्रीवियस है वो पी को पॉइंट करने लगे। ए का जो प्रीवियस है वो पी को पॉइंट करने लगे। पहले तो ये सेटिंग सही कर लो, ये सेटिंग सही हो जाएगी ना तो आगे का काम आसान है, ठीक है। अब दूसरा काम क्या करना पड़ेगा, दूसरा काम अब आपको ये करना पड़ेगा कि अब ये जो नेक्स्ट नोड है, जो पी का नेक्स्ट है, जो पी का नेक्स्ट का प्रीवियस, ये वाला जो पॉइंटर है ये इसको पॉइंट करने लगे, क्योंकि अब ये मिडिल में लगने वाला है, ये वाली लोकेशन। अब इस लोकेशन का नाम क्या है, इस नोड का नाम है पी डॉट नेक्स्ट, और पी डॉट नेक्स्ट का जो प्रीवियस आएगा वो ये है। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? तो इस लोकेशन का नाम क्या है, P dot next dot previous. P dot next मतलब ये वाला नोड, और उसका प्रीवियस मतलब ये, और उसका नेक्स्ट मतलब ये। तो पी डॉट नेक्स्ट का प्रीवियस और उसमें मुझे असाइन करना है ए का एड्रेस, ताकि ये दोनों कनेक्ट हो सके। तो मैं यहां पे लिखूंगा कि P dot next dot previous, इसमें मुझे असाइन कर दो ए का एड्रेस। तो ये दोनों पॉइंटर भी सेट हो गया। और अब एक और पॉइंटर बस मुझे सेट करना है कि पी के नेक्स्ट में ए का एड्रेस डालना है, तो ये दोनों के बीच में आ जाएगा। तो एक लाइन मुझे और लिखनी पड़ेगी कि पी का जो नेक्स्ट है, अब हम पी के नेक्स्ट को अपडेट करेंगे, क्योंकि उसके पहले तक मैं पी के नेक्स्ट को यूज कर रहा था। जब तक हमारा पी के नेक्स्ट का पूरा काम खत्म नहीं हो जाता तब तक हम अपने पी के नेक्स्ट को अपडेट नहीं करेंगे। तो कोड लिखना अलग बात है और कोड को सही ढंग से लिखना अलग बात है। बच्चे ये तो समझ जाते हैं कि हाँ पॉइंटर ही तो एडजस्ट करना है, अरे चच्चा पॉइंटर एडजस्ट करना है, लेकिन जिस चीज का इस्तेमाल करना है उसको पहले सेव करके रखना है, उसको भूलना नहीं है। जब तक उसका काम खत्म नहीं हो जाता तब तक उसको भूलना नहीं है। जब पी डॉट नेक्स्ट हमारा यूज हो चुका है, अब हम उसके पी डॉट नेक्स्ट में ए डाल देंगे। अब हमारा प्रॉपर सेटिंग हुई है। ये बात आई कि नहीं समझ में? ये चार स्टेप्स हमें लिखनी है, तो इस चार स्टेप्स को मैं यहां पे ले आता हूं। ये चार स्टेप में मेरा काम होगा। अब ये चार स्टेप लेकिन लिखने से पहले मुझे पी पॉइंटर को अपनी पोजीशन पर पहुंचाना पड़ेगा बनाकर। तो पहले मैं एक पी पॉइंटर बनाता हूं यहां पर। यहां पर मैं एक नोड बनाता हूं पी, जो कि किसको पॉइंट करेगा, एल वन के हेड को, जो मेरा एल वन है उसके हेड को पॉइंट करेगा। और मैं ये चेक करूंगा सबसे पहले कि मेरा पी नल तो नहीं है, मतलब मेरा हेड जो है ऐसा तो नहीं मेरी लिंक लिस्ट ही खाली है, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं ये चेक करूंगा कि मेरा पी नल नहीं होना चाहिए, एक बात ये चेक करूंगा। एंड दूसरी बार ये चेक करूंगा कि पी का जो डेटा है वो वही तो नहीं है जो मेरी वैल्यू है। अगर इन दोनों में से एक भी बात अगर, अ, फॉल्स हो जाती है तो मेरा लूप नहीं चलेगा, ठीक है। ये वाइल लूप चलेगा, वाइल वाइल। तो जब तक मेरा पी नल नहीं है और मुझे वैल्यू नहीं मिलती है, ठीक है, नॉट इक्वल टू वैल्यू, ये आएगा नॉट इक्वल टू वैल्यू. जब तक मुझे वैल्यू नहीं मिलती है तब तक मुझे अपने पी पॉइंटर को आगे मूव करना होगा। तो यहां पर मैं लिखूंगा कि पी में असाइन कर दो पी का नेक्स्ट। ठीक है, अब एक चीज मैंने आप तुम लोग को पिछली बार भी बताई थी और अभी भी मैं फिर से बता रहा हूं कि ये वाइल लूप ब्रेक दो कंडीशन में से किसी एक से हो सकता है। हो सकता है कि ये पी डॉट नल के कारण ब्रेक हो जाए या फिर वैल्यू के कारण। मतलब कि मेरा वाइल लूप कब ब्रेक होगा, या तो मुझे वैल्यू मिल जाएगी, वैल्यू नहीं सॉरी पोजीशन, यहां पर पोजीशन लगाना है, पोजीशन, पोजीशन जितनी बार पोजीशन है ना, जब तक मेरा पोजीशन, जब तक मेरा पोजीशन ग्रेटर देन वन नहीं हो जाता। अगर आपको ये समझ में ना आए कि पोजीशन ग्रेटर देन वन मैंने क्यों लिखा है, तो इसके लिए प्रीवियस कोड देख लो, प्रीवियस वाली क्लास देख लो, उसमें मैंने समझाया है कि पोजीशन वन ग्रेटर क्यों लिखा है। इसलिए लिखा है, फिर से बता देता हूं शॉर्ट में, इसलिए लिखा है क्योंकि अगर पोजीशन थ्री है तो मुझे अपने पॉइंटर को दो बार आगे बढ़ाना है, अगर पोजीशन फोर है तो मुझे अपने पॉइंटर को तीन बार आगे बढ़ाना है। तो पोजीशन हर बार डिक्रीमेंट होगी। तो जैसे कि मान लो पोजीशन फोर है तो एक बार डिक्रीमेंट होगी, पॉइंटर एक बार आगे बढ़ेगा। पोजीशन थ्री हो गई, फिर एक बार डिक्रीमेंट होगी, पोजीशन दूसरी बार आगे बढ़ गया, फिर पॉइंटर डिक्रीमेंट होकर टू हो जाएगा, पोजीशन आगे बढ़ जाएगी तीन, और फिर पोजीशन हो जाएगी वन जिसमें कि हमें आगे नहीं बढ़ाना है। तो अगर पोजीशन की वैल्यू जितनी होगी उससे एक काम, एक बार कम हमें आगे बढ़ना है। ठीक है, अब आपको ये सारा काम तब करना है जब आपका पॉइंटर नल ना हो, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि आपका वाइल लूप इसलिए ब्रेक हो गया हो कि आपका पॉइंटर नल आ गया है। तो आपको ये पॉइंटर एडजस्टमेंट तब करना है जब आपका पॉइंटर नल ना हो। ठीक है ना, अगर आपका पॉइंटर नल नहीं है तभी आपको ये काम करना है, पॉइंटर भी नल ना हो एंड पॉइंटर का नेक्स्ट भी नल ना हो, दोनों ही बातें हैं। पॉइंटर का नेक्स्ट भी नल नहीं होना चाहिए। अगर ये चेक अगर आपने नहीं लगाया तो आपके प्रोग्राम में एक्सेप्शन आ सकता है। कॉर्नर केसेस को हैंडल करना बहुत जरूरी है, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि आप ऐसी लोकेशन पर इंसर्ट करने की कोशिश कर रहे हो जिसका कोई नेक्स्ट एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा है। ठीक है ना, तो आपको यहां पर ये देख ध्यान रखना है कि आपका पी भी नल नहीं होना चाहिए और पॉइंटर का नेक्स्ट भी नल नहीं होना चाहिए, तो ही आपको ये पॉइंटर एडजस्टमेंट करना है और इस तरीके से आपका इंसर्शन एट द मिडल हो जाएगा। क्लियर है? इसमें आप इसको और मॉडिफाई कर सकते हो कि अगर लास्ट नोड होगा तो लास्ट नोड में इंसर्शन वाला कोड, लेकिन मैं उसको फिर से डिस्कस इसलिए नहीं कर रहा हूं क्योंकि वो हमने ऑलरेडी यहां पर डिस्कस कर लिया था कि इंसर्शन एट द एंड कैसे हैंडल होगा। ठीक है, क्लियर है? तो इसका कोड हम लिखते हैं, मेरा विजुअल स्टूडियो में खोल लेता हूं। तो मैं यहां पर इंसर्ट एट मिडल वाला कोड लिखता हूं। इसके अंदर मैं तीन पैरामीटर पास करूंगा। ठीक है, कौन कौन से पैरामीटर पास करूंगा? एक तो मैं पास करूंगा Doubly Linked List का Doubly लिंक लिस्ट का ऑब्जेक्ट एल वन कॉमा एक वैल्यू जो मुझे इंसर्ट करनी है वो, और एक पोजीशन जहां पर मुझे इंसर्ट करना है, ठीक है। अब सेम इसी कोड को आप देखते हुए चल सकते हो, मुझे तो खैर याद है, बाकी अब मैं इसको फिर से एक्सप्लेन करने के बजाय डायरेक्ट कोड लिखूंगा, बाकी आप अपने दिमाग में भी इमेजिन कर सकते हो, और अगर कुछ नहीं समझ में आएगा तो आप मुझसे पूछ लेना, ठीक है। तो सबसे पहले तो मुझे एक नया नोड बनाना ही पड़ेगा, क्योंकि मुझे इंसर्शन करना है, ऑब्वियसली इंसर्शन करना है तो एक नया नोड बनाना पड़ेगा, और उसमें मैं वैल्यू डाल दूंगा कंस्ट्रक्टर कॉल करके जो मुझे इंसर्ट करनी है। उसके बाद क्या करना पड़ेगा, उसके बाद मुझे अपना एक और नोड बनाना पड़ेगा जो कि फर्स्ट नोड को पॉइंट करेगा, मतलब कि मेरे एल वन डॉट हेड को पॉइंट करेगा, मतलब मेरे लिंक लिस्ट के फर्स्ट एलिमेंट को पॉइंट करेगा, ठीक है। अब मुझे अपने पॉइंटर को आगे बढ़ाना है जब तक कि मैं अपनी एग्जैक्ट पोजीशन पे ना पहुंच जाऊं। तो मुझे ये पहले तो ये देखना है कि मेरा पी जो है वो नल तो नहीं पहुंच गया। अगर पी अगर नल है मतलब कि एलिमेंट एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा, एंड मेरा जो पोजीशन है वो ग्रेटर देन वन होना चाहिए। अगर ये दोनों बातें सेटिस्फाई करती है तो मुझे एक तो पॉइंटर को आगे बढ़ाना है, और कितनी बार आगे बढ़ाना है, जब जो मैं जितनी मेरी पोजीशन है उससे एक कम, तो इसलिए पोजीशन को डिक्रीमेंट करते जाना है, ठीक है। जब मेरा ऐसा हो जाएगा तो अब जब हमारा वाइल लूप ब्रेक होगा तो दो में से किसी एक कंडीशन के कारण ब्रेक हो सकता है। तो मैं चेक करूंगा कि मेरा पी नल तो नहीं है। अगर मेरा पी नल है इसका मतलब कि मेरा नोड ही नहीं एग्जिस्ट करता है, जो आपने पोजीशन दी है वो पोजीशन ही नहीं एग्जिस्ट करती है, ठीक है। तो आपका पी भी नल नहीं होना चाहिए और पी का नेक्स्ट भी नल नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब तक आपके दो नोड एग्जिस्ट नहीं करेंगे तब तक आप उनके बीच में कोई एलिमेंट कैसे डालोगे, ठीक है। तो इफ पार्ट में आप ये लिख दोगे कि दोनों नोड एग्जिस्ट करने चाहिए। अब देखो यहां पे चार लाइन का कोड लिखना है और ये चार लाइन का कोड ये लिखा हुआ है। ये चार लाइन का कोड जो मैंने एक्सप्लेन किया है यही लिखना है कि ए के नेक्स्ट में पी डॉट नेक्स्ट, मैं एज इट इज लिखता जाता हूं, ए डॉट नेक्स्ट में पी डॉट नेक्स्ट, ठीक है। एक लाइन ये लिखी थी हमने, अब मुझे इतना भी कोड नहीं याद रहता है तो मुझे देखना पड़ेगा। दूसरा क्या लिखा था हमने, ए डॉट प्रीवियस में पी असाइन कर देंगे, ठीक है ना, ए डॉट नेक्स्ट में पी असाइन कर देंगे। और फिर हमने क्या लिखा था, अच्छा ए डॉट प्रीवियस में, सॉरी ए डॉट प्रीवियस में, है ना, ए डॉट प्रीवियस में, ना कि नेक्स्ट में, ए डॉट प्रीवियस में हम पी असाइन कर देंगे। तो ऑब्वियसली हमारा नेक्स्ट जो है वो नेक्स्ट को पॉइंट करने लगेगा। ओके, अलाउ एक्सेस, क्या हुआ भाई, अभी तो मैंने रन भी नहीं किया, ठीक है।
हम्म, तो हमारा एक लाइन ये हो गया। दूसरा हमारा फिर थर्ड लाइन क्या है, P dot next dot previous में ए असाइन करना है, प्रीवियस, अ, नेक्स्ट के प्रीवियस में, ठीक है ना। तो थर्ड लाइन क्या हो जाएगी, पी के नेक्स्ट के प्रीवियस में हमें असाइन करना है ए, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद हमें क्या करना है, और उसके बाद लास्ट लाइन, लास्ट लाइन हमें क्या थी, पी के नेक्स्ट में ए असाइन करना है, तो पी के नेक्स्ट में ए असाइन कर दो, ठीक है। तो ये तो हमारा कोड हो गया कि अगर मेरा पॉइंटर एग्जिस्ट कर रहा है, नहीं तो एल्स पार्ट में प्रिंट कर दो कि लोकेशन नॉट एग्जिस्ट, है ना। अगर ऐसा मान लो कि नहीं मिलता है जहां पर आपको इंसर्शन करना है, तो आप यहां पे प्रिंट कर दो पोजीशन नॉट फाउंड, ठीक है ना। यहां पे आप प्रिंट कर दो position not found, clear, okay. तो एक काम करते हैं, अब मैं इंसर्शन इन द मिडल वाला फंक्शन, पहले तो मैं इसी को चलाकर देखता हूं कि अभी तक हमारा कोड बिल्कुल सही है, ठीक है। अभी मेरी लिंक लिस्ट है जिसमें कि एलिमेंट क्या क्या रखा है, टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, ये एलिमेंट्स मेरे पास अभी रखे हुए हैं, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, अब मैं इंसर्शन करता हूं थर्टी और फोर्टी के बीच में, मतलब थर्ड पोजीशन के बाद थर्टी फाइव इंसर्ट करता हूं, ठीक है। थर्ड पोजीशन के बाद थर्टी फाइव इंसर्ट करता हूं। गुड इवनिंग विक्की, हर्षित, नीलेश, ठीक है। तो L one dot insert at the middle, और इसमें मैं इंसर्ट करता हूं वैल्यू थर्टी फाइव और पोजीशन में डाल देता हूं थ्री, ठीक है। अब मैं इसको रन करता हूं, वेरी गुड, देखो बिल्कुल सही चल रहा है हमारा कोड, टेन, ट्वेंटी, थर्टी, थर्टी फाइव, फोर्टी आ गया, बिल्कुल सही। मिडिल में भी इंसर्शन हो गया। अच्छा, मैं ऐसी लोकेशन पर इंसर्शन करता हूं जो कि एग्जिस्ट ही नहीं कर रही है, सारे कॉर्नर केसेस को चेक करना बहुत जरूरी है। L one dot insert at the middle, और मैं मान लेता हूं कि मुझे, आ, कुछ भी इंसर्ट करना है, हंड्रेड इंसर्ट करना है, और मैं पोजीशन दे देता हूं टेन। आपको पता है टेंथ पोजीशन एग्जिस्ट ही नहीं करती, ठीक है ना। तो मैं रन करके देखता हूं क्या ये हैंडल कर पाएगा इसको। बिल्कुल, पोजीशन नॉट फाउंड उसने प्रिंट कर दिया और देखो हंड्रेड इंसर्ट नहीं हुआ, वो पोजीशन ही एग्जिस्ट नहीं करती है, तो हमारा पोजीशन नॉट फाउंड आ गया और हंड्रेड इंसर्ट नहीं हुआ, ठीक है। तो इस तरह से ये हमने Doubly Linked List में insertion at in the beginning, insertion at the end और इंसर्शन एट द मिडल का कोड देख लिया इन Java. आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। प्रिंट करने का भी कोड हमने देख लिया, अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्लास में कि हम डिलीशन कैसे कर सकते हैं at the beginning, at the middle और एट द एंड। अगर आप लोग को ये क्लासेस अच्छी लग रही हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लो ताकि जैसे ही क्लास स्टार्ट हो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन को एक्टिव कर दो। नोटिफिकेशन को जब एक्टिव नहीं करोगे तो नोटिफिकेशन नहीं आएगा, ठीक है। और मैं क्या करूंगा कि धीरे-धीरे इनकी जो फाइल्स हैं, इनकी जो सोर्स फाइल है, इसको भी मैं गिटहब में या गूगल ड्राइव में डाल के इसका डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दे दूंगा। और ये जो मेरे हैंड रिटन नोट्स हैं, इस हैंड रिटन नोट्स का भी मैं आपको पीडीएफ बना के ड्राइव पे अपलोड करके डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है, ताकि आप लोगों के पास ये हैंड रिटन नोट्स भी रहें और साथ ही साथ आपके पास इस पूरे को कोड भी रहे, ठीक है। तो अब आप लोग के लिए जो इतनी मेहनत कर रहा हूं मैं, उसका रिटर्न में बस ये चाहिए कि आप लोग वीडियोस को शेयर करो, जितना ज़्यादा स्प्रेड कर सकते हो उतना ज़्यादा स्प्रेड करो, आपके दोस्त को, आपके जूनियर्स को, आपके सीनियर्स को, जितना भी ज़्यादा हो सकता है आप स्प्रेड करने की कोशिश करो ताकि उन लोगों को भी हेल्प हो और यहाँ पे चैनल की भी ग्रोथ हो, ठीक है। क्लास का टाइम सात बजे है शाम को, ठीक है, जिसमें कि अभी हम लोग Doubly Linked List कर रहे हैं। एरे हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था, रिकॉर्डेड वीडियोस में आप लोग देख सकते हो। आज सिक्सटीन्थ लेक्चर था और फिर कल हम लोग डिलीशन का कोड देखेंगे। आप लोग आज खुद से ट्राई करो डिलीशन का कोड। और अगर आप लोग को कोई भी कोर्सेज के रिगार्डिंग, डिटेल के रिगार्डिंग चाहिए हो, GATE का जो नया बैच की बात आप कर रहे हो, आप मुझे WhatsApp पे मैसेज कर दो, आपको मैं सारी डिटेल दे दूंगा। Nine triple five zero three double one three seven. अगर आपको PROGRAMMING की क्लास ज्वाइन करनी है या फिर आपको, अ, डेट GATE की क्लास ज्वाइन करनी है, ठीक है, जो भी आपको क्लासेस ज्वाइन करनी है या कोई भी गाइडेंस चाहिए, आप मुझे WhatsApp मैसेज कर दो nine triple five zero three double one three seven पे, तो मैं आपको क्लासेस की डिटेल प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। आई होप आप लोग को सब क्लियर रहा होगा। बस शेयर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को करो, जितना हम लोग इतनी मेहनत कर रहे हैं क्लास में पढ़ने के लिए, मैं आप लोगों को कंटिन्यूअसली पढ़ाने का चाह रहा हूँ, लेकिन सब्सक्राइबर्स और यहाँ पे जो व्यूअर्स हैं वो कम रहते हैं। तो अगर यही सब अगर बढ़ने लगेगा तो मैं और एनर्जी के साथ आप लोग को पढ़ा पाऊंगा। ग्रीडी एल्गोरिदम, डायनामिक PROGRAMMING मुझे पढ़ाना है मेन, जो कि बहुत कम आपको कहीं पर देखने को मिलेगा और सिंप्लिसिटी के साथ। तो वो सब चीज़ें मुझे मेनली पढ़ानी है, क्योंकि ये सारी चीज़ें तो आपको फिर भी कहीं ना कहीं आपने पढ़ रखी होगी, लेकिन वो चीज़ें जो आपने नहीं पढ़ रखी वो मुझे पढ़ाना है मेन। लिंक लिस्ट ऐसे समझाते थे कि लाइफ में कभी नहीं भूलेंगे, बिल्कुल नहीं भूलना। इसमें कोई भी कोड ऐसा नहीं है जो हमें याद करना हो, बिल्कुल लॉजिकल वे में आपको समझ में आ जाएगा सब कुछ, ठीक है। बाकी आपके किसी जूनियर्स को या किसी फ्रेंड को अगर PROGRAMMING की क्लास ज्वाइन करनी है या GATE का बैच ज्वाइन करना है तो मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट करके इंफॉर्मेशन ले लेना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much.